नमस्कार दोस्तों मैं अर्चन अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपको मकर संक्रांती के बारे में बताने जा रही हूँ जैसा कि आप सबको पता है कि जनवरी मा में 14 जनवरी को पढ़ने वाली संक्रांती को मकर संक्रांती कहते हैं वैसे तो हमारे पुराणों में 12 संक्रांतियों का उलेख है पूरे वर्ष भर में 12 संक्रांति पड़ती है जिन में से 4 बहुत विशेश होती है और उन 4 संक्रांतियों में से भी सबसे उत्तम जो संक्रांति मानी जाती है वो होती है मकर संक्रांति इस दिन सूर भगवान जो है अपनी धनू रासी को छोड़ के मकर रासी में संचरण करते हैं पहले वो पूर्ग से दच्छिड की ओर चल रहे होते हैं जो की अच्छा नहीं माना जाता है इस दिन से मकर संक्रांती के दिन से वो पूर से उत्तर की ओर चलने लगते हैं इसलिए इनको उत्तरायन बोला जाता है इस बार सूर का मकर रासी में गोचर 14 जन्वरी को दो पहर दो बज़ का 27 मिनट से हो रहा है तो इसी दिन पुनकाल भी लगेगा तो आप लोग 14 जन्वरी को संक्रांती मना सकते हैं इस दिन के बारे में कहा जाता है कि इस दिन इस नान दान जब तब करने का बहुत ही महत्व होता है इस दिन सूर भगवान जो है पूर से दच्छड की ओर पहले चलते रहते हैं वो इतना अच्छा नहीं माना जाता हमारे पूराणों में भी इसका वरंड है तो आज के दिन से भगवान सूर पूर से उत्तर की ओर में चलते हैं तो इस ओर उनका चलना अति शुब माना जाता है और ये भी भगवत गीता में स्वयम भगवान श्री कृष्ण ने भी कहा है कि जब सूर उत्तरायन होता है उस समय की जो तिथियां है वो प्रकाश में होती है आता इस प्रकाश में मनुष्य यदि मनुष्य के सरीर का त्याग करता है या त्याग होता है तो मनुष्य पुनार जनम नहीं लेता अर्थाज जनम मरण के बंदुनों से मुक्त हो जाता है तो इसलिए महाभारत काल में भी भीष्पितामा ने जिनकों की इक्षा मिर्ट्यू का वर्दान प्राप्त था और वो काफी दिन पहले ही घाय लवस्था में बाणों की सईया पर पड़े हुए थे उन्होंने भी अपना सरीर पहले नहीं त्यागा था वो भी सूर के उत्राइन होने का ही इंतजार कर रहे थे जब मकर संक्रांती आई और सूर उत्राइन हुए तब उन्होंने अपने देह का त्याग किया तो इसलिए इंगोंने ऐसा किया कि आगे उनको पुनरजनम ना मिले और भगवान के लोग को चले जाएं इस दिन इसनान दान का महत्वी इसलिए है कि लोग इसनान करते हैं किसी भी धार्मिक जगा किसी नदी में सरोवर में तालाब में जो भी आपके पास पास अगर पवित्र नदियां हैं तो सुबा ब्रहम मूरत में उठ जाएं और इसनान आवस्य कीजे इस दिन इसनान का सूर भगवान की पूजा करिए एक तांबे के लोटे में आप उनको जल ले जाकर और तिल डालकर उससे उनको आर्ग दीजिए और लाल पुष्प भी उसमें डाल लीजिए इसके बाद आप अपने मंदिर में पूजा कीजिए और अपने भगवानों को भी तिल और गुड से बनी मिठाईयों का भोग लगाईए इसके बाद आप जाकर सरपथम जो भी आपको दान करना है वो आप दान करिए और दान के लिए हमेशा ध्यान रखे कि दान हमेशा पात्र व्यक्ति को ही करना चाहिए आप किसी ऐसे व्यक्ति को दान कर दीजिए जिसे उन चीजों की ज इस दिन क्या करना चाहिए जब आपको नहाना हो सबसे पहले आप तिल का उप्टन बना लीजिए उसको पीस कर उसको अपने सरीर पर लगा लीजिए और लगा कर फिर इसनान करिए अगर आप उप्टन नहीं बना के लगा पा रहे हैं तो जिस जल से आप इसनान करने जा रहे प्राप्त होगा इसी तरह इस दिन गुड के तिल के जो लड़ू है वो आप बनाईए या बाजार में भी आजकर मिलते हैं जो भी आप कर सके जो आपके लिए सही हो वो लड़ू तिल के गुड के बना कर आप अपने मंदिर में भोग लगाईए आप उनका दान अवश्य कीजिए और गरीबों को भी चीजों का दान करिए खिचरी का दान का बहुत महत्व कहा गया है और ये खिचरी का दान जो है ये लगभग पूरे समूचे ही उत्तर भारत में होता है इस दिन लोग खिचरी बनाते हैं काले उरत की दाल की चावल के साथ मिला कर वो खिचरी बना के खाई भी जाती है बहुत से लोग उसमें ही काले तिल थोड़े से मिला के बनाते हैं और बहुत से लोग अलग से तिल के लड़ू खिचरी के साथ खाते हैं तो इस दिन तिल का सेवन जरूर करना चाहिए और तिल का दान भी आवश्य करना चाहिए कहते हैं इस दिन जो भी मनुश्य तिल का दान करता है वो भी खास करके काले तिल का दान कि कहते हैं इस दिन जो है जब सूर भगवान मकर रासी में आये थे और मकर रासी के स्वामी होते हैं शनी देव तो शनी देव उन्हें उनकी काले तिल से पूजा करी थी जिससे सूर भगवान बहुत प्रसंद हो गए थे और उन्होंने शनी देव को भी आशिरवात दिया था कि आज के दिन जो भी मनुष मेरी काले तिलों से पूजा करेगा और काले तिल का दान करेगा वो हर प्रकार के जन्मन मंदन से छूट जाएगा और उसके समूर पाप नस्ठ हो जाएंगे और वो शनी की ढईया या साड़ साती की भी पीड़ा से मुख्त हो जाएगा अंकरामती का जो पून्यकाल है वो 14 जन्वरी को 2 बच के 12 मिनट से 5 बच कर 45 मिनट तक है तो जैसा कि आपको दान और जो भी करना है इस तरह के पूजा पाठ तब ये सब आप इस पून्यकाल में कर सकते हैं इस दिन खास करके आ आपको दान अवश्य करना चाहिए और गव माता की गव माता की भी सेवा अवश्य करनी चाहिए गव माता को खिचरी में तिल डालकर आपको आवश्य खिलाना चाहिए और आपको अपनी जो घर में खिचरी बनती है वो खिचरी बनाकर उसमें तिल डालकर या तिल के आपको भोग अवश्य लगाना चाहिए और मंदिर में दीप अवश्य प्रजुलित करना चाहिए और दीप हो सके तो शुद्ध देशी घी का प्रजुलित करिए आप चाहें तो उसमें सफेद तिल या काले तिल के कुछ दाने डाल सकते हैं सफेद तिल डालिए क्योंकि अगर आपको बर्गत का व्रक्ष मिल जाता है तो बर्गत के व्रक्ष के नीचे और एक और व्रक्ष बहुती प्री होता है क्रिश्ण जी का प्री महिना है तो क्रिश्ण जी को कदम कव्रक्ष बहुत प्री होता है आप चाहें तो अगर कदम कव्रक्ष आपको कहीं मिलता है तो उसके नीचे भी आप यह दिया लगा सकते हैं इसी तरह से इस दिन आपको अपने पित्रों को भी जरूर जल देना चाहिए इस तरपड जल में आप काले तिल डाल के दक्षिर की ओर मुख करके आप उनको जल दे सकते हैं इसी दिन क्या बोलते हैं कलकत्ता में भी गंगा सागर का मेला लगता है तो लोग वहाँ पर इस दि जो है आपको विश्णु भगवान की शियु भगवान की अभिशेख जरूर करनी चाहिए अभिशेख से मिल से उनको आपको इस्दान जरूर कराने चाहिए शियु भगवान का आप चाहे तो पंचाम्रस से अभिशेख करिए और नहीं पंचाम्रस से कर रहे हैं तो आप श भोग लगाईए कहते हैं आज के दिन जो सब भगवानों का अभिशेक करते हैं उनको रासु यक के बरावर पुन्य मिलता है और गरीबों को निर्धनों को इस दिन आप दान करिए और एक चीज और ध्यान रखिए दान करते समय हमेशा ये ध्यान रखिए आप जिनको भी दा दान करना है वो पात्र व्यक्ति होना चाहिए हमेशा पात्र व्यक्ति को दान करना चाहिए पहुत जगह पर पतंग उडाने की वह है गुजरात में आपने देखा होगा कि मकर संक्रांती के दिन लोग कई राजियों में पतंग उडाते हैं तो उस दिन वहां गुजरात में पतंग उसो भी मनाया जाता है तो गुजरात का पतंग उसो पूरे भारत वर्ष में बहुती प्रसिद्ध है और उस दिन वो लोग अपनी छटों के पतंग उड़ाते हैं तो बहुत लोग इसको इससे भी जोड़ के देखते हैं कि उस दिन लोग सुबर सुबर अपनी च्छतों पर जाकर रंग ब्रंगी पतंगे उड़ाते हैं तो इसका भी एक सीधा मानना यही होता है कि वो सूर भगवान की प्रकास के संपर्ख में रहें जब वो पतंग च्छत पर जाके उड़ाएंगे तो सूर का जो प्रकास पढ़ और दच्छिड में पोगल के नाम से यह तेवहार मनाया जाता है तो कहने का ताथ पर यही है पूरे भारत वर्ष में कोई भी राज हो हर राज में अलग-अलग नाम से यह तेवहार मनाया जाता है इसी से आप समझ सकते हैं कि इस तेवहार की मानता कितनी अधिक है कि इस दिन खास करके आप भागवान को जल आवश्य mostra किजिए उनकी पूजा आवश्य कीजिये भग्वान श्यू का भिश्ए का भश्य कीजिये भगवान विष्णु का भिश्य का भिश्य कीजिये और अपने क्वों गरीबु को को और जितने भी मतलम डीती पसन झाय उंको दान कीजिए और दान में आप क्या था परफा दा है आप उनको गरम वस्टरदे सकते हैं क्योंकि साधन कंबल कोता है क्या मॉस्त पर दें हैं यह जैसे आप देखते हैं सड़कों पे बहुत से ऐसे निर्धन वक्ति दिख जाएंगे जिनके पास सर्दी से बचने के लिए कुछ प्रयाप तो इतने साधन नहीं होते हैं उनके पास ना गरम वस्त्र होते हैं ना कंबल होता है तो आप कंबल भी दान कर सकते हैं और कंबल में यह ध्यान करिए कि अग